नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। कुम्भ राशि 15 से 21 फरवरी 2021 अच्छा मुनाफा मिलेगा। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फरवरी माह 2021 के तीसरे सप्ताह के कुंभ राशिफल के बारे में। कुंभ राशि वाले लोगों के लिए 15 फरवरी से लेकर 21 फरवरी 2021 तक का समय कैसा रहेगा और इन सात दिनों में चंद्रमा की स्थिति कुंभ राशि वाले जातकों के लिए कैसी होगी, ग्रहों की स्थिति कैसी होगी और उनका प्रभाव कुंभ राशि वाले जातकों आपके दिनचर्या पर कैसा होगा इन सात दिनों में। आपके जीवन से जुड़े हर क्षेत्र के बारे में जानेंगे, शिक्षा के बारे में, स्वास्थ्य, प्रेम जीवन, पारिवारिक जीवन, कैरियर, दाम्पत्य जीवन, नौकरी, बिजनेस, व्यापार, कारोबार, हर चीज के बारे में बात करेंगे। बस एक छोटी सी विनती है कुंभ राशि के जातकों कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें। तो दोस्तों, हम यहाँ पर कुंभ राशि वाले जातकों की बात कर रहे हैं साप्ताहिक राशिफल की, यानी कि 15 फरवरी से लेकर 21 फरवरी तक का राशिफल के बारे में। और ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है, यानी आपके राशि से चंद्र राशि। तो चंद्रमा की स्थिति इन सात दिनों में आपके दूसरे भाव पे, तीसरे भाव पे और चौथे भाव पे, यानी कि तीसरा भाव, यानी कि तीन भाव सक्रिय रहेंगे, धन का भाव, पराक्रम का भाव और सुख का भाव। इसके साथ शुक्र का भी इस सप्ताह यानी कि राशि परिवर्तन होगा, जो कि आपके लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण होगा कुंभ राशि के जातकों। आपके लिए शुक्र देव जो हैं यानी कि योग कारक ग्रह हैं और योग कारक योग राजयोग बना रहे हैं और इस सप्ताह के अंत में वो आपके प्रथम भाव में गोचर करेंगे। प्रथम भाव में इनका गोचर हो होगा तो अब इनका जो प्रभाव हो किस तरह से होगा कुंभ राशि के लोगों के लिए इस सप्ताह कैसी शुरुआत होगी, तो वो होगी अब चंद्रदेव के दूसरे भाव में यानी गोचर करने से होगी। दूसरा भाव वाणी का भाव होता है, साथ में ये जो भाव होता है यानी कि धर्म का, धन का, इन यानी इन सभी का भाव माना जाता है, फैमिली, पैतृक संपत्ति। तो ऐसा होगा यानी कि चंद्रमा का कैसा होगा, चंद्रमा का दूसरे भाव में आना आपके लिए कैसा रिजल्ट देगा, तो देखिए बड़े अच्छे रिजल्ट देने वाला होगा, क्योंकि यहाँ पर धन का लाभ होगा। कुछ चीज़ों में आपको सावधानी भी रखनी होगी। तो यहाँ पर अगर वाद विवाद की स्थितियाँ होती है, देखिए परिवार में किसी बात को लेकर कुछ वाद विवाद की स्थिति पैदा हो सकती है कुंभ राशि के जातकों। तो अगर आप वाद विवाद की स्थिति होती है तो आप कुछ में यानी उनसे दूरी बनाने लेने की ज़रूरत है, यानी कि उसमें ज़्यादातर आपको नहीं पड़ना है। हालाँकि आपको अनेक प्रकार की सफलताएं मिलेंगी, यानी कि आपके लिए सफलता से भरे रहेंगे ये सात दिन। धन लाभ प्राप्ति के दिन है। दूसरा भाव चंद्रमा आपके धन भाव में यानी कि निश्चित रूप से धन दिलाने वाला होगा। आंशिक तौर पर भी धन लाभ के योग बनेंगे और पारिवारिक जीवन में धीरे धीरे आपके सौम्य रस बनना शुरू होगा। एक दूसरे के साथ अच्छा तालमेल बने बना पाएंगे, आपस में प्रेम की बढ़ोतरी होगी और कहीं बाहर जाने घूमने फिरने का मन बना सकते हैं। परिवार के लिए यह समय काफ़ी अच्छा रहेगा, अनुकूल रहेगा।
इसके बाद चंद्रमा राशि बदलेंगे आपके तीसरे भाव पे। अब तीसरा भाव कुंभ राशि के जातकों जो होता है पराक्रम, साहस का, छोटे भाई बहनों का, तो ये जो भाव होता है आपके लिए, इसमें यात्रा का भाव भी होता है, तो यात्रा का योग बनेगा। छोटी यात्रा हो सकती है, कहीं भ्रमण करने के लिए आप जा सकते हैं, किसी यात्रा पर आप यानी कि जा सकते हैं, या यात्रा के कामकाज के सिलसिले पे आपको जाना पड़ सकता है। लेकिन आपको इस यात्रा पर जाने से पहले थोड़ी सी तैयारी शुरू करनी है, क्योंकि रास्ते में कुछ ना कुछ छोटी मोटी परेशानियां हो सकती है, इसलिए सभी चीज़ों को आपको सही तरीके से रखना होगा। चूँकि दूसरे भाव धन भाव होता तो अच्छा मुनाफा मिलेगा, यानी कि आपको बिजनेस व्यापार में भी अच्छा खासा मुनाफा मिलेगा। कैरियर में बड़ी उपलब्धि होगी, कैरियर में जो तमाम समस्याएं थी वो दूर होंगी, अनेक प्रकार के धन लाभ अर्जित करते हुए नजर आएंगे। यहाँ पर लॉटरी सट्टा से भी अच्छा खासा मुनाफा कमाएंगे और आपके लिए इसमें धन में अनेक प्रकार की बढ़ोतरी होगी। अब चूंकि देखिए जब आपके चौथे भाव पे जाएंगे तो वाहन का सुख प्राप्त होगा, साथ ही साथ पैतृक संपत्ति, जमीन जायदाद का सुख प्राप्त होता हुआ नजर आएगा। कुछ ऐसे मामले हैं जो आपके पिछले समय से काफ़ी रुके हुए थे, वो आपके पूरे होते नजर आएंगे, इसलिए आपको ध्यान देने की आवश्यकता होगी। साथ ही पुराने मित्रों को सहयोग प्राप्त होगा, घर परिवार का सपोर्ट कुंभ राशि के को ये यानी कि सात दिनों में काफ़ी अच्छा रहेगा। अब जो कि सोलह सत्रह सोलह और सत्रह फरवरी का जो समय रहेगा, इन दिनों में आप कुछ आकस्मिक रूप से धन का लाभ हो सकता है, रुका हुआ फंसा हुआ धन भी प्राप्त होगा। उन्नीस बीस फरवरी का जो दिन होगा ये भी आपके लिए कई मामलों में बेहतर रहने वाला है। इक्कीस को चूंकि यहाँ पर शुक्रदेव का जब राशि परिवर्तन होगा तो कुंभ राशि के जातकों आपके लिए वाहन का सुख प्राप्त होगा, ऐश्वर्य संपत्ति का सुख, चूंकि इन सभी चीज़ों के कारक माने जाते हैं, सुख सुविधाओं के कारक माने जाते हैं शुक्रदेव, तो कुंभ राशि के जातकों आपको देंगे, क्योंकि आपके राशि पर आ रहे हैं तो इन सभी चीज़ों का लाभ आपको मिलेगा। दाम्पत्य जीवन में मधुरता आएगी, दाम्पत्य जीवन में मिठास आएगी, संतान की प्लानिंग करते हुए नजर आएंगे, संतान का सुख प्राप्त होता हुआ नजर आएगा। आपका लव पार्टनर बहुत अच्छा है, लव पार्टनर आपको प्रपोज कर सकते हैं और एक दूसरे का घूमने फिरने का मन बना सकते हैं, कहीं जाने का मन बना सकते हैं। बहुत ही अच्छी स्थिति रहेगी लव पार्टनर के साथ। साथ ही स्टूडेंट के लिए कामयाबी से भरा रहने वाला है। स्टूडेंट चाहें तो यहाँ पर जितना चाहें उतना उनको लाभ हो सकता है, बस बशर्ते मेहनत करने की आवश्यकता होगी। अगर वो मेहनत करते हैं तो उनको दुगना धन लाभ हो सकता है। अब यहाँ पर मेहनत तो करनी पड़ेगी, किसी कंपटीशन या एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो कुंभ राशि के आपको अच्छा खासा मुनाफा देखने को मिल सकता है। अब यहाँ पर जो आपकी सेहत की बात की जाए तो सेहत संबंधी जो चीज़ें तमाम परेशानियां थी वो दूर होती नजर आएंगी, यानी सेहत में भी सुधार देखने को मिलेगा। प्रतिष्ठित व्यक्तियों का आना जाना हो सकता है। साथ ही चूंकि चौथा भाव बहुत, चूंकि चौथा भाव ही सक्रिय रहेगा, इसलिए चौथे भाव से संबंधित माता का सुख, जमीन प्रॉपर्टी का सुख, वाहन का सुख प्राप्त होगा। काफ़ी दिनों से वाहन के सुख से वंचित थे, वाहन सुख नहीं मिल पा रहा था, वाहन नहीं खरीद पा रहे थे, योजना तो बना रहे थे लेकिन प्लान सही नहीं या पैसे की तंगी की वजह से या किसी न किसी वजह से टाल देते थे। तो योजनाओं पर आप खरा उतरेंगे और जमीन प्रॉपर्टी और वाहन का सुख प्राप्त होगा। घर बनाने के लिए सोच सकते हैं। तो ये जो दिन रहेगा सात दिन काफ़ी अच्छा रहेगा। पंद्रह फरवरी से लेकर इक्कीस फरवरी 2021 तक का समय कुंभ राशि के जातकों को काफ़ी कामयाबी से भरा रहने वाला, प्रेम में बढ़ोतरी होगी।
प्रेम संबंधों में मजबूती आएगी। पार्टनरशिप में व्यवसाय कर रहे हैं तो अच्छा खासा धन लाभ हो सकता है और पार्टनरशिप में बस एक दूसरे से पारदर्शिता बनाए रखें तो निश्चित तौर पर आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। साथ ही यहाँ पर कुंभ राशि के जातकों कुछ इंपॉर्टेंट काम की वजह से विदेश जाने की योजनाएँ बना सकती है या विदेश में रह रहे हैं जो कुंभ राशि के जातकों अच्छा खासा मुनाफा हो सकता है, लाभ हो सकता है। विदेश से संबंधित कोई योजनाओं पर आप काम कर सकते हैं और कुछ ऐसे महत्वपूर्ण काम हो सकते हैं जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक रहेंगे। तो विदेश में अगर आप सेटलमेंट होना चाहते हैं, विदेश जाना चाहते हैं, ये समय काफ़ी अच्छा रहेगा। अब अगर हम उपाय की बात करें तो कुंभ राशि के जातकों ये जो सात दिन रहेगा, इन सात दिनों में आपको उपाय के तौर पर क्या करना है, आपको पीपल के वृक्ष के नीचे एक सरसों के तेल का दीपक जलाना है और एक काले कपड़े पे आपको काली उड़द, काला तिल, काली सरसों के दाने, इनको यानी थोड़ा थोड़ा ले ले एक एक चुटकी और अपने सर से तीन बार उल्टे वाल के या तो पीपल वृक्ष के नीचे जड़ में रख दें या तो किसी शनि मंदिर में रख दें या आप किसी गरीब निर्धन को दान कर दें। वैसे अगर आप एक रोटी काले कुत्ते को भी खिलाएं शनिवार के दिन तो आपके लिए बहुत लाभदायक रहेगा। तो यहाँ पर कुंभ राशि के जातकों के लिए जो साप्ताहिक राशिफल था, कई मामलों में अच्छा मुनाफा यानी धन का लाभ होगा, बड़े धन के लाभ होंगे, आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा और बड़ी डील फाइनल होती हुई नजर आएंगी इस सप्ताह। तो दोस्तों कुम्भ राशि के जातकों, ये था आपके लिए साप्ताहिक राशिफल 15 फरवरी से लेकर 21 फरवरी 2021 तक का राशिफल। तो दोस्तों कमेंट सेक्शन में सच्चे दिल से जय शनिदेव अवश्य लिख दिया करें ताकि आपको शनिदेव की, शनिदेव का आशीर्वाद हमेशा प्राप्त होता रहे।
दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।